गुण्डवना गढ़ा मंडला के मरावी वन्च के राजा प्रेम साय परमसक्ति बड़ा देवता के कृपा से अन्धन राजपाट सब कुछ हासिल कर लिया लेकिन प्रेम साह के प्रेमल साह की रानी पालू रानी उदास रहती थी क्योंकि पालू रानी के कोई पुत्र नहीं थे कोई बेटा नहीं थे कोई लड़का नहीं थे इसलिए प्रेम साह की रानी पालू रानी राज दिन से उदास रहती थी प्रम सक्ति बड़ा देव दाई कली कंकाली की उपास न किया करती थी लेकिन बहुत दिन कुजर जाने के बाद भी कोई संतान नहीं थे तब एक दिन पाल राने कली कंकाली के थाना में कली कंकाली के मणिहा में जा कर कली कंकाली दाई से अरजी करती है बिनिती करती है मिन्नत मांगती है और कहती है हे कली कंकाली दाई आपने तो मुझे सब कुछ दिया राजपाठ है, किले महल है धन दवलत है, अन धन है सब कुछ है पर मेरा कोई बेटा नहीं है मा कोई बेटा नहीं है दाई मैं कैसे कि धीरज धरूं कैसे अपने मन को समझाओं क्योंकि इतने बड़े राज़ की उत्राधिकारी कौन होगा और वह तो वह कोई भी माता, कोई भी नारी यदि उसकी गोदी सूनी है भला उसे कैसे अच्छा लगेगा और माता, मेरी गोदी सूनी है मेरा कोई बेटा नहीं है मा मेरा कोई पूत नहीं है हे दाई, मुझे सक्ती दो मुझे यह सी क्रपा दो दाई इस प्रकार से दाई कलिकंकाली के ठाना में दाई कलिकंकाली के मणिहा में पालो रानी अरजी कर रही है पुकार कर रही है मिन्नत मांग रही है पालो रानी के अरजी सुनकर पालो रानी की मिन्नत को सुनकर कलिकंकाली दाई मणिह के अंदर से आव उसे कल्छप रूप में साक्छा दर्षन देती है और पालो रानी को कलिकंकाली दाई बर्दान देती है कि जा पालूरानी तू उदास मत हो तू उदास मत हो अपनी घर को चली जा मैं तुझे यह बचन देती हूँ आने वाले दस्वे महिने में तेरा पुत्र होगा और जिस दिन तेरा पुत्र जन्म लेगा उस दिन गढ़ा मंडला नाम नगर में सोने की बर्षा बर्षेगी सोने की बर्षा होगी ऐसा कहकर माता कलिकंकाली दाई कलिकंकाली अंतर ध्यान हो जाती हैं और समय आने पर दाई कलिकंकाली के क्रपाय और बरदान से पालो रानी के कोख से पालो रानी का एक लड़का पैदा होता है जिसका नाम हिर्दे साई हुआ और आगे चलकर वही हिर्दे साई महान या सस्वी महान प्रतापी राजा हुआ जिन होने नाम नगर चवगान में किल्री और महल बनवाए जिन महल और किलो में मोती महल मंत्री महल शरका महल रानी महल पठानिन महल आज भी प्रसित हैं वही किस्सा को वही कहानी को गीत के माध्यम से प्रिश्टुत कर रहा हुँ कि राजा हिर्दे साई जब जन्म लेता है उस समय गढ़ा मंडला नाम नगर चवगान में सुनने की बरसा बरस्ती है और उसी समय का बढ़न है माता कली कंकाली के सामने पालूरानी खड़ी है और मिन्नत कर रही है अरजी कर रही है अन दाए माता धन दाए माता सब दाए दाई कुरापो तुर बेना होई गई अधीन रेदू अन दाये माता धन दाये माता सब दाये माता सब दाये दायी कुरा पूतर बें ना होई गई अधी न रेदु माता सब दाये दाई कुरा पोतुरबे ना हुई गई आधी ना रेदू लिपे पोते हा वैसो घर चवतरिया बाना गाडे हा वैदाई के मडिया पालूरानी आपने अरजी सो ना थे कुरा पोतुरबे ना हुई गई आधी न रेदू अन दाये माता धन दाये माता सब दाये माता सब दाये दाई कुरा पोतुरबे ना हुई गई आधी न रेदू माता सब दाये दाये कुरा पोतुरबे ना हुई गई आधी न रेदू माता सब दाये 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 कुरा पोतुरबे ना हुई गई आधी न रेदू मढ़िया के भी तरले बोलाई कंकाली तोरे कोरा पेटी ना कर हुई खाली तोरे कोरा पेटी ना कर हुई खाली रूज बेहनिया डहरी मुरलिब है जग मागे दिया जलाई है रेदू अन दाये माता धन दाये माता सब दाये माता सब दाये दायी कुरा पोतुरबे ना हुई गई आधी न रेदू माता सब दाये दायी कुरा पोतुरबे ना हुई गई आधी न रेदू मौता सब दाये दाई कुरा पोतुर बेना हुई गई आधीना रेदू आपन राजा की सेवा बाजय है नारी धारम की नियमने भई है राजा प्रेमल साय दिवता बारु बार हर पाले धाने रखई है रेदू अन दाये माता धन दाये माता सब दाये माता सब दाये दाई कुरा पोतुर में ना हुई गई आधीना रेदू माता सब दाये दाये कुरा पोतुर में ना हुई गई आधीना रेदू माता सब दाये दाये कुरा पोतुर में ना हुई गई आधीना रेदू तुरबेट जन्मी सावन माहीना सुन्ने के बरसा बरसी तुरे यंगना मोरे बाचन हावई सुनले पालो रानी जहते हुबे आधीना रेदू मोरे बाचन हावई सुनले पालो रानी जहते हुबे आधीना रेदू अन दाये माता धन दाये माता सब दाये माता सब दाये दायी कुरा पोतुर में ना हुई गई आधीना रेदू माता सब दाये दायी कुरा पोतुर में ना हुई गई आधीना रेदू माता सब दाये दाये कुरा पोतुर में ना हुई गई आधीना रेदू चमके पी जुरिया घाटा घाना घूर गर जाथे बादर पावन चालाई जूर ना मेना गर गाड मंडला खुसी भाईगे जन में हावई हिर दे साहे रेदू ना मेना गर गाड मंडला खुसी भाईगे जन में हावई हिर दे साहे रेदू अनदाये दायी दनदाये माता सब दाये माता सब दाये माता सब दाये दाई कोड़ा पोतर बेना हुई गई अधीन रेदू माता सब दाये दाई कोड़ा पोतर बेना हुई गई अधीन रेदू